पवन जी का देन था, पवन भैया का। वैसे सॉरी मैंने उनका नाम ले लिया क्योंकि वो हमारे आदरणीय हैं। हम्म, कि पैसा देखा ना रही फल में खोस के, अरे काबू में रखा जवनिया के जोश के, कि पैसा देखा ना रही फल में खोस के, काबू में रखा जवनिया के जोश के, हो दहिया छुआ जाने छुआला के बेछुआ हो जाई। तो उसमें लाइन था कि हाँ हो आज पूरा के जाइब अपन मान, कि धन भले धुआं हो जाई, आज पूरा के जाइब अपन मान, कि धन भले धुआं हो जाई। अंतरा था।
आज हमारे साथ है भोजपुरी इंडस्ट्री की बहुत ही बड़ी सुपर स्टार गायिका anjali raj जी। तो आइए इनसे जानते हैं कि अभी 2022 के होली में कौन-कौन सा प्रोजेक्ट इनका आया है और अभी होली के बाद अपकमिंग कौन-कौन सा प्रोजेक्ट आने वाला है लोकगीत और चैता का। तो अंजलि, anjali raj जी, सबसे पहले तो आपका स्वागत है भोजपुरी फैंस क्लब में।
Thank you so much. और जितने भी आपके चैनल के माध्यम से हमें देख रहे हैं लोग, सभी को मेरा प्रणाम।
अच्छा anjali raj जी, अभी कौन-कौन सा प्रोजेक्ट आया है होली में आपका धमाल?
मेरा होली में ज़्यादातर मतलब कुछ बड़ा तो प्रोजेक्ट नहीं आया स्टार लेवल से, बट फिर भी अच्छे अच्छे लोगों के साथ, जैसे आलम राज हो गए, आलम राज जी के साथ आया था, आशीष राज जी के साथ आया था, लक्की राजा के साथ आया था। मतलब सबसे बेहतर गाना मेरा आशीष राज और लक्की राजा, लक्की राजा और आलम राज, यही तीनों, इन्हीं तीनों के साथ मतलब बहुत अच्छा अच्छा गाना आया था जो बजा भी।
अच्छा, ये होली का जो मार्केट में बजा हुआ सॉन्ग है, क्या हमारे दर्शकों के लिए दो लाइन हो जाए जो आशीष राज जी के साथ आया है?
आशीष राज जी के साथ मेरा गाना आया था, हम्म, मैं, मेरा पंचिंग मुझे याद है और उनका वाला मुझे थोड़ा सा याद नहीं है। मेरा बस ये था हम्म, कि अरे उहे रंगवा डाली जे देखाई आई कड आर्मी के, इसका। और उसके बाद से एक और गाना आया था, बहुत सुंदर गाना था वो, मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। हम्म, कि ये जीजा जी के भाई का बवाल करबा, कि डाले नहीं देहब रंग कैसे अंग लाल करबा, ए जीजा जी के भाई का तू बवाल करबा। ये आशीष राज जी के साथ आया था और ये बहुत सुंदर गाना था, मतलब मेरे माध्यम से जो बहुत अच्छा लगता था ये गाना मुझे। और फिलहाल तो अब चैत आ गया है, चैत में भी आशीष जी के साथ अभी गाना एक हुआ है जिसका मैटर हम नहीं सुनाएंगे क्योंकि लीक बहुत जल्दी होता है भोजपुरी इंडस्ट्री में। और एवियन से आने वाला है वो, एवियन रिकॉर्ड्स भोजपुरी से आने वाला है। मेरा सोलो गाना भी बहुत ज़्यादा आने वाला है, लगभग मंथली दस पंद्रह को तो आ ही जाएगा। बहुत धांसू काम हो रहा है और हमारे आनंद बाबा हैं, आशीष राज जी हैं, अ, मिथुन जी हैं, सभी लोग लगभग अच्छा खासा काम कर रहे हैं लोग। अब देखिए क्या होता है, अगर पब्लिक का प्यार रहा, सपोर्ट रहा तो बहुत कुछ होगा आगे।
अच्छा, आपका ये गाना आया था pawan singh जी के साथ, जे ये धन धुआँ धुआँ हो जाए, तो वो प्रोजेक्ट आपके पास कैसे पहुंचा था?
<laughs> वो मेरा लक था और प्रियांशु जी का देन था, पवन जी का देन था, पवन भैया का। उसे सॉरी मैंने उनका नाम ले लिया क्योंकि वो हमारे आदरणीय हैं, इसमें कोई शक नहीं है, भोजपुरी जगत के देवता हैं। तो मतलब उनकी बड़प्पन है कि उन्होंने हमें चांस दिया। और वो मैंने डम्मी गाया था, प्रियांशु जी हमसे डम्मी गवाए थे क्योंकि उधर शूट लगा था और कोई फीमेल सिंगर नहीं थी, तो बोले प्रियांशु जी कि अंजलि आप गा दीजिए। उसके बाद से मतलब हमको विश्वास नहीं था कि मेरा गाना फाइनल हो जाएगा। मैं तो बस डम्मी गा के इतना खुश थी कि वाह, पवन जी के साथ मैंने गाना मतलब डम्मी कर लिया, बहुत खुश थी। लेकिन प्रकाश सर और प्रियांशु जी, अरुण बिहारी जी और स्वयं हमारे बड़े भैया आदरणीय pawan singh जी का सपोर्ट रहा, अमित सिंह जी का जो कि शुभ लाभ का वो मैनेज करते हैं, ऋतिक सिंह, मतलब बहुत लोगों ने बात होते हुआ उसके बाद से बोले कि ठीक है, अच्छा लग रहा है, लड़की अच्छा गाई है और इसका वोकल को डन किया जाता है, तो हो गया। और पब्लिक का प्यार रहा, हमारे आदरणीय जनता जनार्दन का प्यार रहा कि वो गाना अच्छा खासा मिलन आज भी रोज़ चलता है। वो गाना अभी तक 33 मिलियन हो गया है व्यूज़ उसका।
अच्छा, वो गाने की बात करें तो वो गाना तो मार्केट में खैर सुपर डुपर हिट्स हो चुका है, तो ये आपको दर्शकों से इतना ज्यादा प्यार मिल रहा है तो कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है, मतलब मैंने सोचा नहीं था। और आपको पता है कि जो दर्शक जिसको चाह देंगे ना उसको स्टार बना देते हैं, जीरो से हीरो उन्हीं लोग का देन है। और मुझे विश्वास है कि जैसे अभी प्यार मिल रहा है आगे भी मिलेगा, और मेरा जो सपना है ना वो ज़रूर पूरा होगा। मेरा सपना है बहुत बड़ा, लेकिन बताऊंगी नहीं क्योंकि इतना बड़ा है कि मैं बताते बताते रात हो जाएगा यहीं पे। लेकिन अगर प्यार आशीर्वाद ऐसे ही मेरे आदरणीय जनता लोग का मिलते रहे तो कुछ तो अच्छा होगा ही, और मुझे विश्वास है कि मिलेगा और मिल रहा है प्रेजेंट में।
अच्छा, तो ये अंजलि, anjali raj जी खाली एक सिंगर है या एक एक्ट्रेस भी है?
<laughs> नहीं नहीं, एक्टर्स नहीं है हम, ओनली फॉर सिंगिंग करते हैं और सिंगर ही हैं। वक्त आने पे मैं अपने सोलो गाने में, अ, खुद से एक्टिंग करते हुए नज़र आ सकती हूँ, बट मॉडल्स या एक्टर्स नहीं हूँ अभी फ़िलहाल।
अच्छा, हमारे द...
मेरा मूड, मेरा मूड नहीं है जैसे पिक्चर उक्चर या जैसे ये मॉडलिंग वगैरह करने का मेरा कोई भी ये नहीं है। मुझे सिंगिंग करना है और अच्छा लेवल तक सिंगिंग करना है, एक बेस्ट सिंगर बनना है बस।
अच्छा, क्या लगता है हमारे दर्शक ये इमेजिन कर सकते हैं कि कभी आपको पवन जी या खेसारी जी के साथ ऑफर आएगा तो क्या आप मूवी कीजिएगा या नहीं?
<laughs> उतना दूर तो मैं नहीं सोची हूँ।
बाय the वे, अगर भविष्य में ऐसा हुआ तो?
ऐसा हुआ तो देखा जाएगा फिर उस टाइम क्या होगा। आ, मतलब ये हो नहीं सकता कि <laughs> जहाँ तक मुझे लगता है उन लोगों के साथ। मैं तो खुश हूँ गाना गाकर ही, खेसारी जी के साथ या पवन जी के साथ, मतलब सभी लगभग सारे स्टार के साथ मैं गाना गाने में ही ज़्यादा खुश रहती हूँ। पिक्चर वगैरह से मेरा ये कोई नहीं है ज़्यादा कि मैं पिक्चर करूँगी, लेकिन हाँ इतना ज़रूर है कि मैं अपने गाने में मॉडलिंग करती हुई नज़र आ सकती हूँ, क्योंकि ये मेरा हॉबी है। मैं अपना, अपने गाने में खुद से मॉडलिंग करना चाहती हूँ और करूँगी भी अगर ऐसा वक्त आ जाएगा तो।
अच्छा, तो अब होली तो खत्म हो गया है, तो हम बात करेंगे होली के बाद अपकमिंग प्रोजेक्ट चैत का और लोकगीत का। तो कब तक हमारे दर्शकों को आपका ये प्रोजेक्ट सब देखने को मिलेगा?
बहुत जल्द मिलेगा, बहुत जल्द और अच्छा लेवल का मिलेगा। फिर से एक बार हम आपसे बता दे रहे हैं, हम हमारे जितने भी हमें देख रहे हैं दर्शक लोग, सभी को बता दे रहे हैं कि बहुत जल्द कुछ बड़ा प्रोजेक्ट आने आएगा चैत को लेकर या भोजपुरी को लेकर। बताऊंगी नहीं क्योंकि थोड़ा सा ही हो जाता है। तो बहुत जल्द बड़ा बड़ा प्रोजेक्ट आने वाला है और आशीष राज जी के साथ भी आज रिकॉर्डिंग हुआ, आप तो थे ही। बहुत सारे अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट आएंगे। और मेरा एवियन से और एस ई भोजपुरी प्रेजेंट से एक मेरा गाना आने वाला है जिसका टाइटल है जहाजिया। बहुत ही धांसू गाना है। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगी आप सभी से कि आप लोग इस गाने को सुनिएगा जिस दिन रिलीज़ होगा और ढेर सारा प्यार दीजिएगा, क्योंकि इस गाने से मेरा कहीं ना कहीं करियर जुड़ा हुआ है, क्योंकि मेरा सोलो है और बहुत मेहनत इसके पीछे किए हैं। हमारे बड़े भैया आदर्श लाल यादव जी ने इसे लिखा है, प्रकाश सिंह जी ने, और इसका अभी म्यूजिक दिए हैं प्रियांशु जी, और रिकॉर्डिंग भी महादेव रिकॉर्डिंग स्टूडियो में ही हुआ है। तो और एवीएन से भी बहुत अच्छा अच्छा गाना आने वाला है मेरा सोलो प्रोजेक्ट, और डुएट तो होता ही रहता है रोज़ दो चार पाँच गो।
अच्छा, तो जो आपका मार्केट में पवन जी के साथ में आया था, क्या हमारे दर्शकों को दो लाइन गुनगुना करके सुनाना चाहेंगी?
हाँ एकदम एकदम, वो उस वही तो गाना है जिसके वजह से मुझे लोग जानते हैं, आप जानते हैं। मतलब कहा जाए तो उस गाना के वजह से ही आज मैं अंजलि हूँ। anjali raj जो है वो उसी गाने के दिन से है। हम्म, गाना था हम्म, कि पैसा देखावा ना रही फल में खोस के, अरे काबू में रखा जवनिया के जोश के, कि पैसा देखावा ना रही फल में खोस के, काबू में रखा जवनिया के जोश के, हो दहिया छुआ जाने छुआला के बेछुआ हो जाई। तो उसमें लाइन था कि हाँ हाँ हो आज पूरा के जाइब अपन मान, कि धन भले धुआं हो जाई, आज पूरा के जाइब अपन मान, कि धन भले धुआं हो जाई। अंतरा था कि अरे लास्ट अंतरा बता दे रही हूँ क्योंकि सेकंड वाले अंतरा में कुछ है। कि अरे लागेलू फाइन साइन कहरे द पेज पा, पवन के संगे मैनेज कर सेज पा। कि उसमें मेरा था कि अरे ढेर जना अइले या ढेर जना गइले, अरुण बिहारी मन पूरा नहीं कहिले, कि हमरा पीछे प्रियंशु बोला फुआ हो जाई, तो आज पूरा क के जाइब अपन मान, कि धन भले धुआं हो जाई। और इस गाने में जानते हैं, इसको मैं हारमोनियम पे गाते गाते मतलब होता है ना, हारमोनियम का ट्यूनिंग हल्का अलग होता है, तो जो मैंने गाया है ना उस गाने में, उससे हल्का हल्का ट्यूनिंग मेरा ये हो गया, तो रोज़ गाते गाते मेरे माइंड में वही सब ट्यूनिंग रहता है। जैसे हम्म, कि पैसा देखा हवा ना रही फल में खोस के, ये सब नोटेशन लगाते लगाते ना जाते यही अब आता है, जो उसमें मैंने परफेक्ट गाया है वो गायकी अब नहीं करती हूँ जैसे ऐसे गाने पे, लेकिन अच्छा लगता है तो मैं ऐसे ही गाती हूँ। तो और सब भी बहुत जल्दी आने वाला है अच्छा अच्छा प्रोजेक्ट। और मेरा रिक्वेस्ट है आप सभी लोग से कि खूब सारा प्यार दीजिए, खूब सारा आशीर्वाद दीजिए, ताकि मैं भी कुछ करूं। आप सबके आगे मैं बच्ची हूँ छोटी सी, और अगर आप लोग चाहिएगा तो बहुत कुछ होगा, बहुत कुछ।
अच्छा, बहुत लोग हैं जो अपने भोजपुरी में एक बी- मतलब आरे दिन अपने भोजपुरी विवाद को लेकर के सुर्खियों में बना रहना बना रहता है, तो आप इस विषय पे क्या
नहीं, मुझे इस सबसे मतलब ही नहीं रहता है विवाद वगैरह। देखिए भोजपुरी इंडस्ट्री क्या है ना कि बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, लेकिन कुछ लोग हैं जिसको एकदम अजीबो गरीब का बना देते हैं। कुछ लोगों का ये थॉट है कि हम विवाद में रहेंगे तो आगे रहेंगे या लोग लोगों के नज़र में रहेंगे, बट ये गलत बात है ना। मेरा मानना है कि अगर आपको नाम करना है तो अच्छे कामों से करिए, बुरे कामों से नाम करना उसको बदनामी कहा जाता है।
अच्छा, अभी चार पाँच दिन पहले की बात कर लूं मैं, चार पाँच दिन पहले पवन जी फेसबुक पे लाइव आए हुए थे और वो किसी आदमी को इशारा करके उसको मारने उरने का धमकी दे रहे थे, तो आपको क्या लगता है किनके तरफ इशारा था?
नहीं, <laughs> वो तो उनके बारे में आप पूछ रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं था। बोले थे पवन जी की बेटा सुधर जा। <laughs> तो ऐसा कुछ नहीं है। पवन जी जो बोलते हैं इसमें मैं ये नहीं कह सकती हूँ, अब किसको कहें, उनका मन का बात है, वो किसको बोले किसको नहीं, ये मैं नहीं बता सकती हूँ। लेकिन वो जो बोलते हैं एकदम टकाटक बोलते हैं मेरे ख्याल से, जहाँ तक मस्त था उनका डायलॉग, तो मुझे मतलब मैं उनकी फ़ैन है तो मुझे उनका कुछ बुरा लग भी नहीं करता है, तो इसमें कोई ना कहने वाली कुछ बातें नहीं है। मतलब वो जो बोलते हैं उनका बोली स्टाइल वगैरह मुझे बहुत अच्छा लगता है, सही बताऊँ तो। अच्छा,
अच्छा, इस इस लाइन में आपको सबसे ज्यादा सपोर्ट करने वाला कौन सा हो सकता?
और देखिए, अगर मैं पटना में आई, शुरुआती दौर से बता दे रही हूँ आपको, पटना में आई तो एक महुआ टीवी के विनर हैं रोहित दुबे, जिन्होंने मेरा सपोर्ट किया। मैं गांव में थी, मेरा घर शिवान रघुनाथपुर थाना, गांव का नाम लक्ष्मण डुमरी। और इसलिए बताती हूँ ना कि कुछ लोग आज भी मेरे गांव में बोलते हैं कि नहीं ये अंजलि नहीं गाई है गाना, लेकिन जब मेरा Interview देखे तब उनको पता चला कि हाँ यही गाई है। जब मैं अपने गांव का नाम रख देती हूँ, अपने ज़िले का नाम रख देती हूँ, थाना रघुनाथपुर का नाम रख देती हूँ, तो लोगों को विश्वास हो जाता है। तो इसीलिए तो रोहित दुबे जी मतलब खूब फोर्स किया, अंजलि आप पटना जाइए, कुछ कर सकती हैं। तो मैं पटना में मेरा कोई नहीं था, तो आज उन्हीं का then है कि मेरे से मतलब प्रकाश सर से कांटेक्ट हुआ, प्रियांशु जी से कांटेक्ट हुआ, जो भी हुआ। तो उन्होंने बोला कि आप पटना जाइए। मैं पटना में आई तो भोजपुरी की बहुत ही अच्छी गायिका हैं पुनीता प्रिया जी, जिन्होंने आरा में दोबारा फिर अबू ना गाई थी पवन जी के साथ। तो उनके पास मैं आई, तीन महीना लगभग उनके साथ रही और मतलब तीसरा महीना उसके बाद से मेरा बर्थडे पार्टी आया। बर्थडे पार्टी के बाद से रोहित सर जो है ना, रोहित दुबे जी, उन्हीं का then था कि मैं आई पुनीता प्रिया जी के साथ। और पुनीता प्रिया जी के साथ मैं रही तो मुझे एक मतलब होता है ना, माँ बहन बड़ी छोटी, मतलब हर चीज़ का मुझे किसी भी चीज़ का कमी नहीं हुआ। आज भी मैं उनका बहुत सम्मान करती हूँ और हम लोग बहुत क्लोज़ फ्रेंड हैं। एक होता है ना रिश्ता बहन का, वो वाला है, तो मैं बहुत मानती हूँ उनको। उनके पास मैं रही और मेरा अच्छा लग रहा, उनके मतलब उनके साथ रही तो मेरा लक बहुत अच्छा रहा। और मैंने पवन जी के साथ गाना गाया तो इसका श्रेय जाता है पूरा पूरा सबसे पहले तो रोहित दुबे को कि उन्होंने मुझे पटना भेजा और पटना में प्रकाश सर से हम मेरा कांटेक्ट कराया और मैं गई महादेव रिकॉर्डिंग स्टूडियो में, प्रियांशु जी से मिली, मतलब पूरा कांटेक्ट उन्हीं ने कराया। उसके बाद से प्रियांशु जी आगे करते गए और pawan singh के साथ मेरा जो गाना आया यही करवाए थे प्रियांशु जी ही, और यही महादेवा रिकॉर्डिंग स्टूडियो में ही इसका रिकॉर्डिंग हुआ था, जिसका लिरिक्स अरुण बिहारी जी किए थे। मतलब लगभग सभी लोग का सपोर्ट रहा। आशीष राज हो गए, वो भी बहुत सपोर्ट किए, आनंद बाबा हो गए, मतलब लगभग सभी लोग। उसके बाद से बादल खान सर है म्यूजिक डायरेक्टर बिजी स्टूडियो, उन्होंने भी शुरुआती दौर में बहुत, जब मुझे प्रकाश सर भी नहीं मिले थे तब मैं उनके पास एक गाना गाई थी दीपक दिलदार जी के साथ। तो मतलब लगभग सभी लोग सपोर्ट किए हैं, सभी लोग।
चलते चलते हमारे दर्शकों को आप क्या कहना चाहेंगे?
यही कहना चाहूँगी कि आप लोग बस मुझे आशीर्वाद दीजिए, प्यार दीजिए, ताकि मैं जो मेरा जो सपना है उसको मैं पूरा करूं और मैं जो चाहती हूं करना भोजपुरी इंडस्ट्री में वो करूं। और अगर आप लोगों का साथ रहेगा, सपोर्ट रहेगा, प्यार रहेगा, आशीर्वाद रहेगा तो मैं ज़रूर करूंगी। और मुझे लगता है कि आ, अगर चाह देंगे तो कुछ अच्छा तो हो सकता है, I think, मुझे जहाँ तक विश्वास है। तो इसके साथ नमस्ते, प्रणाम। और हम लोग को आप लोग इजाज़त दीजिए ताकि अब हम लोग अपना काम करें, रिकॉर्डिंग भी होने जा रहा है थोड़ा सा।
बिल्कुल बिल्कुल। तो दोस्तों ये थी आज हमारे साथ सुरों की बहुत ही बहुत ही अच्छी सुरों वाली anjali raj जी। बहुत अच्छा, बहुत ही अच्छी सिंगर है, बहुत ही अच्छा गाती है। अगर आपने इनका गाना नहीं सुना है तो यूट्यूब पे सर्च करके सुनिए और ढेर सारा दुलार प्यार आशीर्वाद दीजिए। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए मिलते हैं फिर किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय भोजपुरी।